नमस्कार मेरे प्यारे दोस्तों मैं हूँ आपकी दोस्त प्रेरना और फिर से एक बार आपके लिए एक नई और मज़ेदार कहानी लेकर आई हूँ हमारी आज की कहानी का नाम है मूर्ख जोतिशी एक शहर में एक जोतिशी रहता था वो हर समय आकाश में स्थित ग्रह नक्षत्रों की चाल देखता रहता था और फिर उनकी गिंती में उलजा रहता था एक अंधेरी रात में वो आकाश की ओर देखता हुआ चल रहा था की अचनक उसका पैर फिसल गया और वो कूवे में जा गिरा कूवा सूखा हुआ था और जादा गहरा भी नहीं था उसके अंदर से वो लोगों को मदद के लिए आवाज लगाने लगा बच्चाओ बच्चाओ मैं कूवे में गिर गया हूँ कोई तो मुझे बाहर निकालो एक किसाल उसकी आवा सुनकर रुका वो कूवे के पास गया और उसमें जाक कर देखा तो वहां जोतिशी गिरा हुआ था उसने जोतिश से कहा अरे जोतिशी महाराज आप तो सब लोगों की ग्रह दशा बताते हैं फिर क्या कारण है कि आप अपना भविशन नहीं देख पाए और चलते चलते कूवे में गिर पड़े ये कहकर वो किसान हस्ता हुआ वहां से चला गया तो मेरे प्यारे दोस्तों समझ गए ना आप हमें एक समय में एक ही काम करना चाहिए आपको एक कहानी कैसी लगी मुझे जरूर बताना हम सभी प्यारे दोस्तों को एक साथ जोडने के लिए मैं आरती ना एक चेंज मेकर इनकी बहुत ही आभारियू तो कल मैं फिर आउंगी आपके लिए ऐसी ही एक मज़ेदार कहानी लेकर तब तक के लिए नमशकार